है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू चमकी बीमारी का जो लच्छड है उसमें वुखार आता है बच्चा जो है अग बगबात करने लगेगा खाना पीजा छोड़ देगा सूस्त हो जाएगा कोने में एक बैठा रगेगा उसको उल्टी आने लगेगी और स्रीर पर चक्टे लाल दाने परशने हैं अग बगबात करने का मतनलब सवान उठागे पेटने लगेगा घुट प्रेट दिखाने लगेगा और जठाट कatics जो है वह ऐसे o से अग बन करके भी आ सकता है ऐसे तेड़ा ओ चकता है यह तो एक हाथ सिर्फ केड़ा या तो बच्चा अचानक गिर सकता है कुछ भी हो सकता है उसको चमकी बिमारी कहते हैं अगर ऐसा कोई लच्छन मिला हो यानि बुखार आ रहा हो बच्चा अगबग बात कर रहा हो सरी में चकत्ते हो रहे हो उल्टी हो रही हो बार-बार पिसाब नहीं कर रहा हो पी लिया हो तो फोरन जो है सरकारी होस्पिटल में जाईए यह तो आसा एनम के पास जाईए किसी जोला छाप डाप्टर के पास नहीं जाईएगा वो लोग बुलुकोस की बोतल गलत चभा देते हैं उसकी वयासे दिमाग मस्तिक जो रहे उसके दिमाग फूला रहता है ज्यादा पानी च जाओ सरकार जो है टीका लगवा रही है और टीका लगवाओ बच्चे को खुब पानी पिलाईए लीची अगर भहुत देशारा खा लेता है तो रात में कोई मीधा खिला के खाना रोटी खिला के चावल खिला के सुगाईए समय नहीं हैं पानी खुब पिलाना है सरबत पि जी को या फिर जो नेता जी कोई भी जो बंते हैं आपके जी मिदार की हम आपके अच्छा करेंगे उनसे वो लिए कि नहीं हमको हमारा नाला 15 दिन से गंदगी पड़ा हुआ है साफ कराईए यह मख्छार आ रहा है मक्खी गंदगी फैला है उसको साफ कराईए नहीं को हमारा बच्चे नहीं मरा है सिर्फ गरीब के बच्चे मर रहे हैं इसलिए आप से निवेदन हैं आप सबसे गुजारिस है कि आप लोग यह संदेश की बीमारी का कोई जचड़ो बहुत पुरंद जो है आसा एर्णम से बात करके या 108 नंबर एंबुलेंस पे बोन करके और जो है जो संपर्ण करे ठीक हैं सबके समझ में जा रहा आ गया कुछ और पूशना है तो पूछ लीजिए देखिये घआ भर साफ सीपाई रखना है द भर के बाहर की साफ साफ रखना है बच्चे को साल सुथरा रखना है लईट्णल करने के बाद हात धुनना जरूरी होता है खान जानवाद में कोई काटा तो नहीं हुआ है समय नहीं है और कोई भी सुभा का खाना साम को नहीं खाना है अगर सुभा खाना खा रहा हो बदुपार में तो उसको गरम कर लो जितनी बार दूद पिला रही हो उतनी बार दूद को खौवलाओ चाहे उसमें पानी मिला खौवला हो रही है तो यह लड़ाई है अगले पता जब पानी नहीं बर जाएगा साथ बीमारी का मुझा लेकिन अभी दस पंदरा दिन अभी खत्रा है तो थोड़ा सा भी अगर बुखार तेज हो रहा है बच्चा कुछ गरबढ़ हो रहा है तो फॉन संतर भी है फिर मुलाकात होगी कभी